हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका Technical Sandeep Guru चैनल में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों पीईबी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की तरफ से जो वैकेंसी निकाली गई है एमपीटीओ की। ओके दोस्तों, मध्य प्रदेश ट्रेनिंग ऑफिसर की। तो मध्य प्रदेश ट्रेनिंग ऑफिसर की जो वैकेंसी निकाली गई उसका डेट आप सबको मालूम था, एक नवंबर 2022 से 15 नवंबर 2022 तक लास्ट डेट थी। ओके दोस्तों, और अभी 16 नवंबर से लेकर 20 नवंबर तक उसका संशोधित संशोधन करने का डेट चल रहा है, जिसमें फॉर्म में अगर कुछ एडिटिंग करना हो या फॉर्म में कुछ आपका प्रॉब्लम है नाम में या डेट डेट ऑफ बर्थ में या जेंडर में, तो उसको आप सुधार कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो आप मैं सिलेबस के बारे में आज इस वीडियो में बताऊंगा कि दोस्तों आपको सिलेबस में क्या-क्या तैयारी करना रहेगा। ओके दोस्तों, तो इस वीडियो में आपको ये पीडीएफ फाइल मैंने डाउनलोड कर लिया और इस पीडीएफ फाइल को आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप इसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, पीईबी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड वाले ऑफिशियल वेबसाइट्स। ओके दोस्तों, तो आज मैं इस वीडियो में आपको पाँच छः ट्रेडों का आपको सिलेबस बता दूंगा एक बार में ही कि आप कितने ट्रेडों का एक बार में ही आप सेलेक्ट उसको सिलेबस को तैयारी कर सकते हैं। तो पहला तो होगा आपका फिटर, दूसरा होगा आपका टर्नर, तीसरा होगा आपका मशीनिस्ट, चौथा वेल्डर, पांचवा कारपेंटर। ओके दोस्तों, तो इस सारे ट्रेडों का आपको एक ही चीज़, एक ही सिलेबस रहेगा। ओके दोस्तों, तो ये हम आपको सिलेबस नीचे चल के दिखाएंगे। बाकी ये पीडीएफ फाइल आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है दोस्तों, ट्रेड से संबंधित पाठ्यक्रम, director of skill development government of Madhya Pradesh requirement 2022 syllabus for training officer. Okay दोस्तों, पहले वाले पेज में आपको देखने को मिल जाएगा कि syllabus for training officer electronic mechanic. तो दोस्तों हम इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक को नहीं बताएंगे, आपको सीधे और नीचे ले चलते हैं। इसमें आपको सिलेबस के बारे में पूरा जानकारी दे देगा, तो सिलेबस के हिसाब से अपना तैयारी करना अभी से चालू कर देंगे। ओके दोस्तों, तो हम फिटर्स, फिटर ट्रेड के बारे में आपको बताएंगे। ये चौदह नंबर पेज आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर लिखा है दोस्तों syllabus for training officer fitter. Okay दोस्तों, इस फिटर ट्रेड से फिटर ट्रेड का जो भी सिलेबस दिया है, यही सिलेबस आपका फिटर का, टर्नर का, मशीनिस्ट का, वेल्डर का और कारपेंटर का। ओके दोस्तों, ये पाँच छः ट्रेड जो हैं इनका एक ही सिलेबस रहेगा, तो हम एक सिलेबस को लेके चलेंगे तो इतने सारे ट्रेडों का आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसमें जो भी आपका फॉर्म भरा होगा, डिग्री वाले, डिप्लोमा वाले और आईटीआई वाले, तो उनके लिए सिलेबस रहेगा। तो चलिए हम एक एक चीज़ आपको पॉइंट बाई पॉइंट बताते चलते हैं और ये इस हिसाब से अपना तैयारी करना चालू कर दिया। सिलेबस वन में आपको दिया हुआ है कि आप देख सकते हैं, plan and organise the work to make job a per specification applying different types of basic fitting operation and check for disassemble accuracy following safety products. Uh, प्रिक्वेशन। ओके दोस्तों, यहाँ पे आप ये हो जाएगा फर्स्ट नंबर के बेसिक फिटिंग ऑपरेशन आपका हो जाएगा क्या, या तो पहले आपको मार्किंग, मार्किंग के बारे में पूरा ए टू जेड नॉलेज होना चाहिए, या उसके बारे में पढ़ाई करिए। हेक्साइंग, हेक्सा ब्लेड, हेक्सा फ्रेम से संबंधित हेक्सा कितने प्रकार के होते हैं, हेक्सा में कितने दांते होती हैं, ये सारा चीज़ आपको क्वेश्चन तैयार करना पड़ेगा। चीजलिंग, चीजल यानी छेनी से छेनी कितने प्रकार का होता है, छेनी का पूरा क्वेश्चन आंसर जो भी रहेगा आप इसको तैयारी करिए। फाइलिंग हो गया, ड्रिलिंग हो गया, फाइलिंग यानी रेती से कितने प्रकार के होते हैं, रेती के कौन कौन से पार्ट्स होते हैं। ड्रिलिंग हो गया, ड्रिलिंग का प्रकार, ड्रिलिंग से जो भी क्वेश्चन आंसर बनते हैं वो सारा तैयार कर लीजिए। टाइपिंग, टैपिंग हो गया, ग्राइंडिंग हो गया, ईटीसी, मतलब बेसिक फिटिंग वाले जो भी ऑपरेशन आएंगे वो सारे चैप्टर को आपको कंप्लीट करना है। ओके दोस्तों, ये हो गया फर्स्ट वाले पॉइंट में। अब दूसरा पॉइंट आप यहाँ देख सकते हैं कि दूसरा पॉइंट क्या दिया हुआ है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे देखेंगे आप यहाँ पे कि सोल्डरिंग और ब्रोजिंग एंड रिविटिंग, आपको दूसरा, दूसरे पॉइंट में आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा कि manufacture simple sheet metal items और drawing and join them by soldering, broaching और रिविटिंग। ओके दोस्तों, ब्रोजिंग से या सोल्डरिंग से जो भी क्वेश्चन आपके बन रहे हैं या क्वेश्चन आते हैं उसको आपको अच्छे से स्टडी करके इसका सिलेबस तैयार करना पड़ेगा। तीसरा पॉइंट आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, तो यहाँ तीसरा पॉइंट आप देख सकते हैं दोस्तों, तीसरा पॉइंट क्या दिया हुआ है, तो join metal component by riveting observing standard procedure. चौथा पॉइंट दिया है join metal component by arc welding observing standard procedure, और मतलब आर्क वेल्डिंग से जो भी आपके क्वेश्चन बनेंगे वो आपके सिलेबस में रहेंगे। फिर पांचवा पॉइंट दिया है cut and join metal component by gas oxy acetylene और ऑक्सीजन वाले चैप्टर से, यानी वेल्डिंग वाले चैप्टर से भी आपके बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। छठा नंबर भी आपका यही दिया हुआ है। ओके दोस्तों, कि procedure component by different operation and check accuracy using appropriate measure instrument. Measuring instrument में क्या क्या रहेगा आपका डिफरेंट, तो पहला ड्रिलिंग, ड्रिलिंग करते आप ड्रिलिंग के बारे में पूरा आपको अच्छे से नॉलेजमेंट होना चाहिए। ड्रिलिंग वाला चैप्टर आप तैयार कर लीजिए, रिमिंग वाला चैप्टर आपका तैयार कर लीजिए, टैपिंग हो गया, डाइंग हो गया, मेजरमेंट, मेजरिंग वाला इंस्ट्रूमेंट जो भी रहेगा आपका, जैसे वर्नियर कैलिपर्स हो गया, स्क्रू गेज हो गया, माइक्रोमीटर हो गया, वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर वाले और डायल टेस्ट इंडिकेटर, जो भी मतलब मेजरमेंट वाले जो भी चैप्टर आप कराएंगे उसको आपको अच्छे से तैयारी कर लेना होगा। ओके दोस्तों, सेवन नंबर पॉइंट आप यहाँ देख सकते हैं कि दिया हुआ है टॉलरेंस के बारे में। टॉलरेंस वाला एक बहुत बड़ा एक चैप्टर है, उसको आप अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा, उसकी अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा। ओके दोस्तों, interchangeability and check functionality different आपको sliding, angular, step fit, T fit, square fit and profile. इसका टॉलरेंस जो होता है plus minus zero point zero four M M, angular tolerance thirty M M, ओके दोस्तों, तो ये आपको अच्छे से जो भी टॉलरेंस वाले चैप्टर आते हैं उसको आपको अच्छे से तैयारी कर लेना पड़ेगा। ओके दोस्तों, ये सिलेबस में दिया हुआ है। और आप यहाँ और नीचे देखेंगे फिर आठ एट नंबर पॉइंट आपका क्या दिया हुआ है, proceed component involve involving different operation lathe observing standard, यानी लेथ मशीन का जो भी आपका क्वेश्चन बनेंगे, लेथ मशीन से चैप्टर से आपके क्वेश्चन बनेंगे, लेथ मशीन को अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा। ओके दोस्तों, एक्यूरेसी डिफरेंट क्या क्या रहेगा, तो operation different operation facing plan, turning step, turning parting, chamfering, soldering, turn solder, turn grooving, knurling, boring, taper, turning thread, external भी ओनली। ओके दोस्तों, तो नाइन एट पॉइंट में आपको लेथ से जो भी क्वेश्चन आपके बनेंगे वो सारे लेथ के चैप्टर आप तैयार कर लीजिएगा। ओके दोस्तों, नाइन नंबर पॉइंट में दिया हुआ है कि plan and perform simple repair, overhauling and different machine check functionality. Okay दोस्तों, इसमें क्या रहेगा, तो ड्रिल मशीन रहेगा, power saw, power saw, bench grinder and lathe. Okay दोस्तों, टेन नंबर में आपको दिया हुआ है read and apply engineering drawing for different application in the field of work, यानी इंजीनियरिंग ड्राइंग से आपसे तीन से चार क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, तो आप इंजीनियरिंग ड्राइंग का भी आप क्वेश्चन आंसर आप तैयार करके रखिएगा। ओके दोस्तों, फिर दस के बाद ग्यारह नंबर आपसे पूछा गया दोस्तों, ग्यारह नंबर आपसे आपके सिलेबस में क्या रहेगा, तो यहाँ आप अच्छे से देख सकते हैं, demonstrated basic mathematical concept and the principle to perform particle operation. Okay दोस्तों, तो आप आपसे मैथमेटिक्स से और साइंस से संबंधित क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, तो उसको भी आपको अच्छे से तैयार कर लेना पड़ेगा। ओके दोस्तों, ये सारे सिलेबस आपको दिया हुआ है, आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। फिर आपका make and assemble component of different mating surface as per required tolerance by different surface finishing operation using different fastening component tools आपके एंड चेक फंक्शनलिटी। इसमें आपका mating surface, dovetail fitting, radius fitting, combined fitting, different surface fitting finishing operation, surface scraping, lapping and honing, different fastening, double pin, screw, bolt, lock, key, cutter, different fastening tool and hand power tools and required tolerance. Okay दोस्तों, तो ये सारे आपको सिलेबस में दिया हुआ, इस सिलेबस के हिसाब से आपको पूरी तैयारी करना है। अब यहाँ आप तेरह नंबर पॉइंट भी देख सकते हैं। तेरह नंबर पॉइंट में क्या दिया हुआ है, तो इसमें गेज के बारे में दिया हुआ है कि गेज से संबंधित जो भी आपके क्वेश्चन आएंगे उस गेज को आपको गेज वाले चैप्टर को तैयार कर लीजिएगा। ओके दोस्तों, गेज में क्या क्या रहेगा, तो स्नैप गेज हो गया, गैप गेज हो गया, specified accuracy plus minus zero point zero two M M. Okay दोस्तों, फिर चौदह नंबर पॉइंट में आपका दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे pipe joint, pipe joint design dismantle and assemble valve fitting and pipe test leakage. इसके अंतर्गत में आपको क्या क्या आ जाएगा इस रेंज के अंतर्गत में, तो cutting, threading, flaring, bending and joint. Okay दोस्तों, पंद्रह नंबर पॉइंट आपका दिया हुआ है कि मैक ड्रिल जिग, और मतलब ड्रिल से और जिग से और फिक्सर से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इसके जो भी क्वेश्चन आएंगे आप इसको भी तैयार करके रख रख लीजिएगा। ओके दोस्तों, फिर सोलह नंबर पॉइंट आपके दिया हुआ है कि plan dismantle repair and assemble different damage machine component use the power transmission check and functional, यानी पावर ट्रांसमिशन वाले जो चैप्टर हैं उससे भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे, अभी भी पूछे जाएंगे। ये सिलेबस में आपका दिया हुआ है कि पावर ट्रांसमिशन से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके दोस्तों, फिर आप यहाँ पावर ट्रांसमिशन में क्या क्या दिया रहेगा, तो यहाँ आप देख सकते हैं machine component use the power transmission and check functionality different damage machine mechanical component pulley gear key jig shaft shaft. Okay दोस्तों, इससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पुल्ली से, गियर से, की से, जिग से और शाफ्ट से। ओके, फिर सत्रहवां पॉइंट आपका दिया हुआ है, आप देख सकते हैं कंपोनेंट कंप्रेसर से पूछा जाएगा क्वेश्चन, प्रे, प्रेशर से, गेज से, फिकेटर से, वाल्व से, है ना, एंड एक्यूरेटर से। तो कंप्रेसर वाले जो एयर वाले चैप्टर हैं, गेज हैं, उससे भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इसका भी आपको अच्छे से तैयारी कर लेना। फिर अठारह नंबर पॉइंट आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक, hydraulic observing standard operating procedure and safety and exact, यानी सेफ्टी से भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया। फिर उन्नीस नंबर पॉइंट आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। उन्नीस नंबर पॉइंट में क्या दिया हुआ है, plan and perform basic die day to day maintenance repairing और check functionality simple machine drill machine power saw lathe. Okay दोस्तों, बीस नंबर आपको देखने को मिल जाएगा plane plan erect simple machine test in the machine accuracy simple drill machine power saw lathe machine. इक्कीस नंबर आपका दिया है कि आप इसमें इंजीनियरिंग ड्राइंग से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, वर्कशॉप कैलकुलेशन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और demonstrative basic mathematical concept and the principle perform operation and science and mathematics.
तो इसमें जो भी आपके सिलेबस बताए गए हैं दोस्तों, अभी मैंने पूरा पढ़ दिया, जो भी मेरे को समझ में आया सारा चीज़ आपको समझा दिया, बता दिया कि इस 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 इसको टॉपिक से आपसे सिलेबस में क्वेश्चन पूछे जाएंगे फिटर ट्रेड से, फिटर का, टर्नर का, मशीनिस्ट का, कारपेंटर का, वेल्डर का। ओके दोस्तों, तो इस सिलेबस के हिसाब से अपना तैयारी करना चालू कर दीजिए अभी से। और आपका जो एग्ज़ाम होने का डेट दिया गया है सोलह बारह दो हज़ार बाईस स्टार्टिंग डेट है एग्ज़ाम होने का। तो अभी से अगर अपना तैयारी करना चालू करते हैं तो अभी से आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, जो भी कैंडिडेट फॉर्म को भरे हैं, है ना दोस्तों। तो इस हिसाब से जो भी सिलेबस में दिया था मैंने सिलेबस के हिसाब से पढ़ा दिया, बता दिया। अब आप अपना तैयारी करना अच्छे से कर दीजिए। पचहत्तर क्वेश्चन, पचहत्तर नंबर क्वेश्चन आपके ये ट्रेड थ्योरी से आपके पूछे जाएंगे, जिनका मैं सिलेबस बता दिया। और पच्चीस नंबर जो क्वेश्चन आएंगे आपके वो आएंगे एमपी जी के, इंडिया जी के, करेंट जी के और रीजनिंग और मैथमेटिक्स और साइंस से। तो इसकी भी आप तैयारी करते रहिएगा। ओके दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा इस वीडियो में दिए गए जानकारी आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद दोस्तों।